हेलो फ्रेंड्स, आपने सुना होगा कई सारे लोगों को कई सारी चीज़ों से एलर्जी होती है, जैसे कि किसी को डस्ट पार्टिकल से एलर्जी हो जाती है या फिर कुछ खाने पीने वाली चीज़ों से भी किसी को एलर्जी हो जाती है, या फिर जैसे हमें कोई इंसेक्ट या मधुमक्खी काट लेती है तो उससे हमें एलर्जी हो जाती है। तो इस वीडियो में हम इन्हीं एलर्जी पे बात करने वाले हैं और इनके लिए जो एंटी एलर्जिक ड्रग्स यूज होती हैं वो कौन सी होती हैं और वो कौन-कौन से जनरेशन की ड्रग्स होती हैं, इन सारी चीज़ों को इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। जैसे कि जो histamine होता है, जो कि हमें मास्ट सेल और बेसोफिल जैसी सेल से सिक्रीट होके मिलता है, तो जो histamine होता है ये बेसिकली तीन जगह वर्क करता है। जैसे कि हमारे हार्ट की ब्लड वेसल्स पे इसके रिसेप्टर्स होते हैं, हमारे लंग्स में होते हैं और स्किन पे इसके रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं। ये histamine हमारे ब्लड वेसल्स पे वर्क करता है तो यह हमारे ब्लड वेसल्स का वेसोडायलेटर करा देता है, यानी कि इसका साइज जो है वो बढ़ जाता है, जिससे कि ब्लड प्रेशर कम हो जाता है। और जो histamine हमारे लंग्स पे है वो ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्टर का वर्क करता है, जैसे कि जो ब्रोंकाई होती है उनका साइज कम कर देता है, जिससे कि हमें सांस लेने में प्रॉब्लम हो जाती है। और जो histamine हमारे स्किन के रिसेप्टर्स जो होते हैं उस पर ये वर्क करता है, जिससे हमें ईचिंग और एलर्जी हो जाती है। Then हम देख लेते हैं कि जो histamine होता है इसको रोकने के लिए हमें एंटी हिस्टामिनिक ड्रग्स की ज़रूरत पड़ती है, जो कि जो हमें रिलीफ दिलाती हैं सिम्टम्स ऑफ allergies, जो हमें allergies के सिम्टम्स होते हैं, या फिर है फीवर, हाइव्स या कंजक्टिवाइटिस या फिर इंसेक्ट बाइट से जो allergies होती हैं उनसे हमें यह रिलीफ दिलाती हैं, जो एंटा एंटी हिस्टामिनिक ड्रग्स होती हैं वो। जैसे कि फ्रेंड्स जो हमारा histamine होता है ये हमारे mast cells, बेसोफिल सेल से सिक्रीट होता है। ये हमारे एच वन रिसेप्टर्स पे वर्क करता है, यानी कि जो एच वन रिसेप्टर होता है इस पर ये एंटी histamine ड्रग्स आके बाइंड हो जाती हैं, जिससे कि ये histamine जो है वो सिक्रीट नहीं हो पाता है और जो एलर्जी है वो ट्रीट हो जाती है। Then हम देख लेते हैं कि जो एंटी हिस्टामिनिक ड्रग्स होती हैं वो दो जनरेशन की ड्रग्स होती हैं, फ़र्स्ट जनरेशन और सेकेंड जनरेशन। पहले हम देखेंगे फ़र्स्ट जनरेशन की ड्रग्स के बारे में, then हम बात करेंगे सेकेंड जनरेशन की ड्रग्स के बारे में। जो फ़र्स्ट जनरेशन की ड्रग्स हैं जैसे कि प्रोमीथाजीन, जो कि हमें फिनरगन के नाम से मिल जाती है, जो कि काफ़ी पॉपुलर ब्रांड है, ये फ़र्स्ट जनरेशन की एंटी हिस्टामिनिक ड्रग्स होती हैं। सेकेंड जो है वो है डाईफिनाइल हाइड्रामिन। डाईफिनाइल हाइड्रामिन जो है, जो कि हमें काफ़ी पॉपुलर ब्रांड है, benadryl के नाम से मिल जाती है, जो कि एलर्जी से जो कफ होती है उसको ट्रीट करने के लिए यूज की जाती है। Then हम बात करते हैं नेक्स्ट फ़र्स्ट जनरेशन ड्रग की, हाइड्रोक्सीजिन। हाइड्रोक्सीजिन जो होती है, जो कि हमें एटारेक्स के नाम से मिल जाती है, या फ़र्स्ट जनरेशन की एंटी एलर्जिक ड्रग होती है। नेक्स्ट है फिनरामाइन मेलेट। फिनरामाइन मेलेट जो होता है, जो कि काफ़ी फेमस ब्रांड के नाम से, जो कि एविल के नाम से हमें मार्केट में मिल जाता है, या एक फ़र्स्ट जनरेशन की एंटी हिस्टामिनिक ड्रग्स होती हैं। Then हम बात करते हैं नेक्स्ट फ़र्स्ट जनरेशन की ड्रग्स के बारे में क्लोरफेनरमाइन मैलेट। क्लोरफेनरमाइन मैलेट जो है ये पॉपुलर ब्रांड सीपीएम के नाम से हमें मिल जाती है, यह भी फ़र्स्ट जनरेशन की ड्रग होती है। Then हम बात करते हैं सेकेंड जनरेशन ड्रग की। सेकेंड जनरेशन ड्रग में जो सबसे ज़्यादा यूज होने वाली ड्रग है वो है सिट्रजिन, जो कि हमें सिट्जिन के नाम से भी मिल जाती है। नेक्स्ट जो है वो है लीवोसिटर्जिन, जो कि हमें लीवोरिट के नाम से मिल जाती है। या सेकेंड जनरेशन की ड्रग्स हैं जो सबसे ज़्यादा इंडिया में यूज होती हैं। Then हम बात करते हैं सेकेंड जनरेशन में नेक्स्ट ड्रग की, फेक्सोफेनाडीन। जो फेक्सोफेनाडीन ड्रग है यह हमें allegra के नाम से मिल जाती है, यह भी काफ़ी फेमस ब्रांड है। नेक्स्ट है लोराटाडिन। लोराटाडिन जो होती है यह हमें लोराटिन के नाम से मिल जाती है। सेकेंड जनरेशन की ये ड्रग होती है लोराटाडिन। Then हम बात करते हैं सेकेंड जनरेशन और फ़र्स्ट जनरेशन में जो डिफरेंसेस को देखते हैं। जैसे कि फ्रेंड जो फ़र्स्ट जनरेशन की ड्रग्स होती हैं ये हमें सीडेशन काज कराती हैं, यानी कि इनको लेने के बाद हमें नींद आने लगती है। लेकिन जो सेकेंड जनरेशन की ड्रग्स होती हैं उनमें ऐसा नहीं होता है। ये एडवांस ड्रग्स होती हैं। ये ड्रग्स जो होती हैं ज़्यादा जब एलर्जी होती है उसमें यूज की जाती हैं, लेकिन जो सेफ ड्रग्स होती हैं वो सेकेंड जनरेशन की जो ड्रग्स होती हैं वो सेफ मानी जाती हैं। इनकी अगर साइड इफेक्ट की बात करें तो जो फ़र्स्ट जनरेशन की ड्रग्स होती हैं उनके कुछ साइड इफेक्ट हैं, जैसे ड्राई माउथ हो जाना या हमारी स्किन ड्राई हो जाती है जब इन्हें हम लेते हैं। जो सेकेंड जनरेशन की ड्रग्स हैं इनमें कुछ माइल्ड या फिर कोई साइड इफेक्ट्स देखने को हमें नहीं मिलते हैं। अगर ड्यूरेशन की बात करें तो फ़र्स्ट जनरेशन की ड्रग्स जो होती हैं वो four to six hour work करती हैं और सेकेंड जनरेशन की जो ड्रग्स हैं वो ट्वेल्व टू ट्वेंटी आवर्स तक ये वर्क करती हैं। तो इस तरीके से फ्रेंड्स ये फर्स्ट और सेकेंड जनरेशन की ड्रग्स का क्लासिफिकेशन होता है। तो फ्रेंड्स ये वीडियो जो था हमारे एंटी हिस्टामिनिक ड्रग्स के ऊपर था, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। Thank.